हेलो दोस्तों स्वागत था आपका हमारे चैनल में आज मैं टमाटर का सूप बनाना बताऊंगी तो मैंने टमाटर को धोकर काट कर उबलने के लिए रख दिया है और इसे हमें बहुत अच्छी तरह से पकाना है तो मैंने यहां पर लिया है कटी हुई हरी मिर्च अद्रक और लहसुन इन सब को काट का रख लेना है इसके बाद टमाटर को देखते हैं देखिए हमारे त्यायर हो चुका है उसके बाद हम इसको किसी मैस करेंगे इसके बाद किसी बड़ी छन्त से इसको चान लेंगे उसके बाद हम कडाही में डालेंगे सरसो का तेल या रिफाइंड का तेल कुछ भी डाल सकते हैं आप तो मैंने यहाँ पर सरसो का तेल डाला है और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ कटा हुआ लहसुन जो कि मैंने काट कर रखा था लेसन और अब मैं इसमें डाल रही हूं अदरक जो मैंने काट कर रखा था हमें ज्यादा नहीं से भूनना है बस थोड़ा थोड़ा यह भूनना है इसके बाद मैंने हैं एट किया है जो मैंने मिर्च काट के रखी थी और यह दिखी हलका ब्राउन हो गया है अब मैंने इसमें सेज्वान चटनी थोड़ी सी लगबग आदह चमच और फिर मैंने एक चोटा चमच इसमें डाला है टॉमाटो विछ कि ऑर एक आदह सोया सॉस स्वीकाई स्वेकर में बहुत थोड़ा ही डालना है फिर मैंने चान के रखा था है टमाटर का जूस उसे मैंने डाल दिया है और अब हमें धीरे-धीरे करके इसे पकाना है मैंने इसमें कोई कौर्ण स्टार्च नहीं डाला है और अब मैंने डाला इसमें काली मिर्च का पाउडर काला नमक एक छोटा चमच और एक छोटा चमच नमक उसके बाद मैंने इसमें डाला है मैगी मसाला इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और इस तरह तैयार है हमारा सूर तो जब तक मैं सर्ब कर रही हूं आप जाए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए लाइक और सेर भी कर देना